साल 2012 में रिलीज हुई Akshay Kumar और Paresh Rawal starrer oh my God दर्शकों के बीच काफ़ी हिट साबित हुई थी। बॉलीवुड के सुपरस्टार Akshay Kumar एक बार फिर से बॉक्स ऑफिस पर आने की तैयारी में जुट गए हैं। Akshay Kumar की फिल्म ओ माय गॉड ने बॉक्स ऑफिस पर काफ़ी अच्छा काम किया था। इस फिल्म को जनता ने भी खूब पसंद किया। ऐसे में अब Akshay Kumar फिल्म का दूसरा पार्ट यानी कि ओ माय गॉड 2 लेकर आ रहे हैं। Akshay Kumar ने फिल्म का पोस्टर भी इंस्टा पर शेयर किया। 11 साल बाद Akshay Kumar फिल्म का सीक्वल लेकर आ रहे हैं। फिल्म के पोस्टर में देखा जा सकता है कि अक्की भगवान शिव का डमरू हाथ में लिए लंबी लंबी जटाओं के साथ नजर आ रहे हैं। उनका किरदार भगवान शिव का लग रहा है। इसके अलावा उन्होंने फिल्म की रिलीज डेट का भी खुलासा करते हुए बताया कि वो 11 अगस्त को सिनेमाघरों में दस्तक देने जा रहे हैं। उन्होंने कैप्शन में लिखा, आ रहे हैं हम, आइएगा आप भी। इसी बीच यामी गौतम ने भी इस पोस्टर को अपने इंस्टाग्राम हैंडल पर शेयर किया। उन्होंने लिखा, तारीख लॉक है, ओ माय गॉड 2 11 अगस्त 2023 को सिनेमाघरों में रिलीज हो रही है, वहां मिलते हैं। ओ माय गॉड 2 के पोस्टर पर फैंस अपना अपना रिएक्शन शेयर करते हुए बता रहे हैं और कई लोग तो इसे हिट भी बता रहे हैं। फिल्म में Akshay Kumar के साथ साथ यामी गौतम और पंकज त्रिपाठी भी आप सभी लोगों को अहम किरदार में नजर आएंगे। इस फिल्म को बॉक्स ऑफिस पर अच्छी टक्कर मिलने वाली है। सनी देओल और अमीषा पटेल स्टारर गदर 2 भी सिनेमाघरों में आने के लिए तैयार बैठी है। वहीं बॉक्स ऑफिस पर साउथ के मेगा स्टार रजनीकांत की फिल्म जेलर भी 10 अगस्त को रिलीज हो रही है। ऐसे में इन तीनों फिल्मों का क्लैश होना तो तय है। एक साथ तीन फिल्मों का रिलीज होना यानी दर्शकों का बढ़ जाना। इसके अलावा Akshay Kumar लंबे वक्त से एक हिट फिल्म की तलाश में है। उनकी पिछली कई फिल्मों की बात करें तो वो सिनेमा घरों में फ्लॉप रहीं। Akshay Kumar अपनी फैंस की उम्मीदों पर खरे नहीं उतर पाए। ऐसे में उन्होंने ओ माय गॉड 2 से काफ़ी उम्मीदें हैं। ओ माय गॉड 2 भारत में सेक्स एजुकेशन के बैकड्रॉप के खिलाफ सेट की गई है। खैर, अगर हम बात करें Akshay Kumar के वर्क फ्रंट की तो उनके पास ओ माय गॉड 2 तो है ही। इसके अलावा Akshay Kumar के पास अली अब्बास जफर की फिल्म बड़े मियाँ छोटे मियाँ भी लाइनअप में है, जिसमें वह टाइगर श्रॉफ, मानुषी चिल्लर और अलाया एफ भी लीड रोल में नजर आएंगी।